तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो बीए सेकेंड सेमेस्टर के हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि जो भी हमारे बीए सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जिनको हिंदी का पेपर देना है 2024-25 या फिर आने वाले दिनों में, तो उनके लिए वीडियो महासंग्राम होने वाली, क्योंकि लगभग लगभग प्रश्न जो है वो आज की इस वीडियो से ही आएंगे, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन एंड आंसर इंक्लूड किए हैं जो पिछले सालों में 2021 से लेकर 22, 23, 24, मतलब कि 22 और 21 और 23 में पूछे गए, उनको इंक्लूड किया है। और प्लस कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो इस बार आने वाले हैं, उन सभी का क्वेश्चन एंड आंसर तैयार किया है। तो आपकी परीक्षा में जो क्वेश्चन आएंगे वो इसी वीडियो से आएंगे, ये आप लोग देख लीजिएगा। इसीलिए वीडियो महासंग्राम है, गारंटी के साथ आपको सफलता मिलेगी। चलिए जानते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ, पूरा भरोसा दे रहा हूँ, फुल आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो BA second semester, okay, subject आपका हिंदी है, ठीक है, क्या है, हिंदी है। और जो प्रश्न पत्र यानी कि क्वेश्चन पेपर का नाम है वो karyalayi hindi aur computer है। क्या है, karyalayi hindi aur computer है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। यही प्रश्न पत्र का नाम है, तो इसी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे आपकी परीक्षा में, ध्यान रखेंगे, ओके। चलिए, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो है कि सरकारी पत्र किसे कहते हैं। ये क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है। सरकारी पत्र यानी कि गवर्नमेंट लेटर जिनको बोलते हैं इंग्लिश में, और पत्र जैसे कि नॉर्मल रहते हैं वैसे ये भी रहता है। इसकी परिभाषा आपको देखने को, मतलब कि क्वेश्चन आएगा तो आपको परिभाषा लिखनी पड़ेगी इसकी, ठीक है। तो सरकारी पत्र की जो परिभाषा लिखेंगे कि सरकार के कामकाज से संबंधित पत्र सरकारी पत्र या शासकीय पत्र या फिर ऑफिशियल लेटर कहलाते हैं। इनका प्रयोग सरकारी विभागों, कार्यालयों द्वारा किया जाता है। सरकार के कामकाज के संबंध में अनेक तरह के पत्राचार किए जाते हैं। इस प्रक्रिया में सबसे अधिक प्रयोग सरकारी पत्रों का होता है। तो यानी कि जितने भी सरकार के कामकाज होते हैं या ऑफिशियल वर्क होते हैं, ठीक है, उसमें जिस लेटर का प्रयोग किया जाता है उसको हम लोग शासकीय पत्र या फिर सरकारी, ठीक है, या फिर आप लोग बोल सकते हैं कि ऑफिशियल लेटर बोलते हैं, ठीक है, सरकारी पत्र बोलते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और इनका जो प्रयोग है, यानी सरकारी पत्र जो होते हैं, इनका प्रयोग जो सरकार के डिपार्टमेंट होते हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट, रेलवे के डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, बैंकिंग का डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, और परिवहन का डिपार्टमेंट हो गया, रेलवे का भी डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, पुलिस विभाग का डिपार्टमेंट हो गया। इसी तरह के जितने भी ऑफिशियल यानी कि जितने भी सरकारी के ऑफिस हैं, सरकारी डिपार्टमेंट हैं, उनमें कार्यालयों में जो एक पत्र का यूज किया जाता है, मतलब कि काम काज से संबंधित, ठीक है, अनेक प्रकार के पत्र होते हैं, तो उन सबको हम लोग सरकारी पत्र के नाम से जानते हैं। तो ये परिभाषा आप इस प्रकार लिखेंगे। बाकी कुल मिला के ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाकी हाई लेवल का क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एडवर्टाइजमेंट, ठीक है, या फिर एडवर्टाइजिंग जिसको आप लोग बोलते हैं विज्ञापन यानी कि जो ऐड चलते हैं। तो क्वेश्चन आएगा ऐसा कि विज्ञापन क्या है, विज्ञापन किसे कहते हैं, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। यानी कि इस प्रकार का लिखा होगा क्वेश्चन, यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं विज्ञापन, ठीक है, विज्ञापन किसे कहते हैं, ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे तो उसका एक, मतलब कि विज्ञापन का मतलब आप लोग जो कोई वीडियो में ऐड देखते हैं, टीवी पे ऐड आता है या फिर कुछ भी देखते हैं तो वहाँ पर ऐड आता है, या फिर आपने पेपर में देखा होगा, ठीक है, बहुत सारे ऐड आते हैं, किसी चीज़ का प्रसार, प्रचार प्रसार किया जाता है कि निरमा का हो गया, मोबाइल का हो गया, ठीक है, और शैम्पू का हो गया, तेल का हो गया, बहुत सारे जो अलग-अलग प्रोडक्ट हैं, सर्विसेज हैं, उनकी जो प्रमोशन किया जाता है, प्रमोट किया जाता है, उसी को हम विज्ञापन कहते हैं। तो इसकी सिंपल सी परिभाषा जानेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी परिभाषा है कि किसी उत्पाद अथवा सेवा को बेचने अथवा परिवर्तित करने के उद्देश्य से किया जाने वाला जनसंचार विज्ञापन कहलाता। मतलब कोई उत्पाद है या कुछ कोई चीज़ हम उत्पाद कर रहे हैं, कोई चीज़ बना रहे हैं, ठीक है, कोई हमारे पास प्रोडक्ट है या फिर कोई सेवा है, हम कोई सर्विस दे रहे हैं, ठीक है, अथवा परिवर्तित करने के उद्देश्य से, मतलब कि किसी किसी को हम प्रोडक्ट बेच रहे हैं, सेवा दे रहे हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को हम किसी न किसी जनसंचार के माध्यम से उसका विज्ञापन कराते हैं, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम विज्ञापन कहते हैं, यानी कि एडवर्टाइजमेंट कहते हैं। तो सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे, किसी उत्पाद अथवा सेवा को बेचने अथवा परिवर्तित करने के उद्देश्य से किया जाने वाला जनसंचार, यानी कि लोगों तक वो बोलचाल तक पहुंचे, लोगों तो उसके बारे में जाने, ठीक है, लोगों तक पहुंचे, उस प्रोसेस को विज्ञापन कहते हैं। विज्ञापन विक्रय कला का एक नियंत्रित जनसंचार माध्यम है जिसके द्वारा उपभोक्ता को दृश्य एवं श्रव्य सूचना इस उद्देश्य से प्रदान की जाती कि वह विज्ञापनकर्ता की इच्छा से विचार सहमत कार्य अथवा व्यवहार करने लगे। तो मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से उसको बढ़ा चढ़ा के, अब भाई कोई भी ऐड आता तो उसमें भले ही क्वालिटी कम रहे लेकिन उसको बढ़ा चढ़ा के और बता देते हैं ताकि कस्टमर उसको लेने में मजबूर हो जाए या फिर कस्टमर लेने का मन आ जाए, ठीक है, प्लान आ जाए। तो कोई भी आप लोग फ्लिपकार्ट अमेजोन पे कोई भी प्रोडक्ट देखते हैं तो आपको देखते होंगे कि मोबाइल में कितना अच्छा दिखता है, जब आता है तो कितना <laughs> वो आप अच्छे से जानती हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, विज्ञापन के माध्यम से किसी चीज़ को बेचना, सर्विस देना, ठीक है, ये एडवर्टाइजमेंट होता है, ठीक है, ऐड के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत पॉपुलर कई बार आ चुका है कि अर्ध सरकारी पत्र किसे कहते हैं या फिर इसको अर्धशासकीय पत्र भी बोलते हैं। बहुत ही कॉमन, बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन है, तो इसके बारे में जानते हैं अर्ध सरकारी पत्र के बारे में। तो इसका उत्तर लिखना है कि जब किसी आवश्यक काम की ओर संबंधित अधिकारी का ध्यान तुरंत आकृष्ट कराना हो आ, तो सरकार के किसी आदेश का परिपालन शीघ्रता से कराना हो, किसी विभाग से कोई जानकारी अविलंब लेना हो, तब अर्ध सरकारी पत्र भेजे जाते हैं। इन पत्रों को औपचारिकता का पालन ठीक है, इन पत्रों में औपचारिकता का पालन नहीं किया जाता है। तो मतलब ये हुआ कि जब कोई हमें आवश्यक काम है, ज़रूरी काम है, ठीक है, और उससे संबंधित जो हमें काम है, वो जो हमारे पास काम है, तो काम तो भाई आप किसी चीज़ को कराने के लिए रिटर्न में आपको देना पड़ेगा, ठीक है, तो वो कहलाएगा ऑफ, ठीक है, डेमी लेटर, ठीक है, डेमी ऑफिशियल लेटर, जिसको अर्ध सरकारी पत्र बोलते हैं। तो कोई हमारा आवश्यक काम है, उसकी और कोई अधिकारी है, ठीक है, उसको तुरंत आकृष्ट कराना हो, मतलब कि जैसे कि हमने कोई एप्लीकेशन दिया और वो जिस भी डिपार्टमेंट में हमने एप्लीकेशन दिया वो जो अधिकारी है वो तुरंत एक्शन ले और तुरंत उस हमारे पत्र को देखे, ठीक है, तो वहाँ पर अर्ध सरकारी पत्र का यूज किया जाता है, ठीक है। तो वही बताया गया, जब किसी आवश्यक काम और उससे संबंधित अधिकारी का ध्यान तुरंत आकृष्ट कराना हो, तुरंत उसको बताना हो या फिर तुरंत उसको वो स्वीकार करे पत्र को, तो सरकार या फिर किसी सरकार के किसी आदेश का पालन शीघ्रता से कराना हो, मान लीजिए कोई आपका काम रह गया है या फिर आपका कोई मामला है, तो सरकार आपका काम शीघ्र करे, ठीक है, यानी कि जल्दी करे, ठीक है, तो उस प्रोसेस में भी अर्ध सरकारी पत्र दिया जाता है, ठीक है, वहाँ पर अर्ध सरकारी पत्र होता है। किसी विभाग से कोई जानकारी अविलंब, ठीक है, अविलंब लेना हो तब सरकारी अर्ध पत्र भेजे जाते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इन कामों के लिए अर्ध सरकारी पत्र का यूज किया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रेस रिलीज, प्रेस रिलीज आपने सुना ही होगा, जिसको बोलते हैं आप लोग, जिसको बोलते हैं विज्ञापत, ध्यान रखेंगे। और ये विज्ञापत जब आप कोई मान लीजिए कि ये देखिए एक एग्जांपल मैं आपको समझ प्रस्तुत कर दे रहा हूँ, इसी को विज्ञापत बोलते हैं। जब आपने कोई न्यूज़पेपर ओपन किया होगा, चाहे अमर उजाला का, चाहे अपने दैनिक जागरण का, दैनिक भास्कर का, जो भी आपके यहाँ न्यूज़ पेपर आता हो, उसमें जब आप कहीं कॉर्नर पर देखते हैं तो आपको अखबार में इस प्रकार का कुछ विज्ञापत होता है, उसके नीचे लिखा हुआ रहता है, ठीक है। तो इसी को हम विज्ञापत बोलते हैं और इसकी परिभाषा जान लेते हैं। इसकी परिभाषा है कि प्रेस विज्ञापन सरकारी आलेख का एक महत्वपूर्ण प्रकार है। जब सरकार किसी विभाग के द्वारा अपने निर्णय को, को विस्तार से जनता के बीच प्रसारित करना होता है तो उसके लिए वह विभाग सूचना के आलेख को तैयार कर पत्र प्रकाशन संस्थान के संपादक को पत्र से, ठीक है, पत्र में प्रकाशित करने के लिए प्रेरित कर देता है। मान लीजिए कि कोई बात है या फिर कोई योजना है या फिर कोई जनता तक कोई बात देना है गवर्नमेंट को, ठीक है, तो वहाँ पर गवर्नमेंट प्रेस विज्ञापन का यूज करके, प्रयोग करके जनता तक अपनी बात पहुँचाने का प्रयास करता है, जनता तक आपकी बात प्रसारित करने का प्रयास करता है। तो इस प्रोसेस को हम प्रेस विज्ञापन कहेंगे। सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे कि प्रेस विज्ञापन जो है वो सरकारी आलेख का एक महत्वपूर्ण प्रकार है। जब किसी भी गवर्नमेंट सरकारी सरकार के किसी विभाग के द्वारा कोई भी निर्णय लिया जाता है, ठीक है, या फिर कोई निर्णय को विस्तार से डिटेल में जनता तक पहुंचाना होता है, यानी कि सरकार का कोई मान लीजिए प्लान है, कोई निर्णय है, ठीक है, वो डिटेल में जनता तक पहुंचाना होता है, प्रसारित कराना होता है, तो वहाँ पर प्रेस विज्ञप्ति का यूज किया जाता है। बस इतना ध्यान रखेंगे, बस सिंपल सी परिभाषा। ओके, अगला प्रश्न है कि कार्यालय हिंदी के उद्देश्य बताइए। तो कार्यालय जो हिंदी है, यही आपके प्रश्न पत्र का नाम है, कार्यालय हिंदी और computer. तो कार्यालय हिंदी के उद्देश्य जान लेते हैं। सब क्वेश्चन आप सभी के लिए मैंने छाँट छाँट के तैयार किए हैं, तो ये मत सोचिएगा कि ये कैसे दिख रहा है। ये आप लोगों के लिए हमने क्वेश्चन आंसर सही तैयार किए हैं, जो कि पिछले सालों में लगातार पूछे जा रहे हैं, इस बार भी आएंगे, पूरी उम्मीद है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मतलब कि कार्यालय हिंदी के उद्देश्य के बारे में जान लेते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि समाज से किसी बहुसंख्यक वर्ग तक शासन की नीतियों को सहज रूप से पहुंचाते हुए सामान्य नागरिक को उसके अधिकारों के प्रति जानकारी देना कार्यालय हिंदी का उद्देश्य है। इसके अलावा शासन और प्रजा के बीच सीधा संवाद स्थापित करना, राष्ट्र के विकास में सामान्य नागरिक की सीधी भागीदारी सुनिश्चित करना, ये सभी कार्यालय हिंदी के उद्देश्य हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, जो कार्यालय हिंदी है इसका जो प्रयोग है वो सरकारी के जितने भी कामकाज होते हैं, ऑफिस होते हैं, उसमें इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और इसके माध्यम से, यानी कि कार्यालय हिंदी के माध्यम से आम जनता तक इस भाषा में किसी चीज़ को बताया जाता है ताकि वो उस चीज़ को समझ सके आम जनता, ठीक है। और आम जनता की जो बात है वो गवर्नमेंट तक पहुंच सके, ठीक है। तो इस भाषा में बताया जाता है ताकि गवर्नमेंट की बात जनता समझ सके और जनता वाली बात गवर्नमेंट समझ सके। और कार्यालय हिंदी का प्रयोग ऐसे किया जाता है क्योंकि भाई गवर्नमेंट है वो ऐसे तो किसी चीज़ को प्लान बनाएगी नहीं, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, कोई भाई लिखी पढ़ी भाषा के अंदर, मतलब लिखी पढ़ी सिस्टम के साथ एक जैसे सिस्टमेटिक वे होता उस तरह से कोई योजना है फिर कोई बात कहेगी, ठीक है। ऐसे नहीं कि आपने हमसे आपने कह दिया या आप, आपने हमसे कह दिया कोई बात, तो ऐसे नहीं। कार्यालय हिंदी का मतलब ही अलग होता है, ठीक है। वो गवर्नमेंट के जितने भी कार्यालय होते हैं, जितने भी ऑफिस होते हैं, उसमें यूज किया जाता है और उसी का यूज करके आम जनता तक कोई भी प्लान है, कोई भी योजना है, कोई भी बात कहनी है या संवाद करना है तो उसके माध्यम से करता है, ठीक है। तो कार्यालय हिंदी का सिंपल सा उद्देश्य है कि कोई भी जो आम जनता, हमारे देश की जो भी जनता है, नागरिक है, ठीक है, उसके जो अधिकार हैं, उसके जो कर्तव्य हैं या फिर उसके जो आ, मतलब कि हकदार है जिस चीज़ को, ठीक है, उस चीज़ को जो गवर्नमेंट देती है जान सके, ठीक है। तो ये कार्यालय हिंदी का उद्देश्य है। तो कार्यालय हिंदी का मुख्य उद्देश्य ये है कि आम जनता, जो आम नागरिक है, वो अपने अधिकार, जो अपने उसके मूल कर्तव्य हैं, उनको जान सके, उनके बारे में उसको जानकारी हो, ठीक है। इसका प्रयोग वहाँ पर सामान्य मतलब कि कार्यालय हिंदी का प्रयोग किया जाता है।
इसके अलावा शासन और प्रजा के बीच सीधा संवाद स्थापित करना भी बहुत बड़ा उद्देश्य है कार्यालय हिंदी का, ठीक है। और अगला उद्देश्य है कि राष्ट्र के विकास में, यानी कि देश के विकास में जो आम जनता है उसकी सीधे भागीदारी सुनिश्चित करना। सीधे भागीदारी मतलब कि वो जो चाहे वो कर सकती है लीगली संविधान के हिसाब से, ठीक है। ये भी कार्यालय हिंदी का उद्देश्य है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रस्तुत है जो कि हाई लेवल है, कई बार आ चुका है, इस बार भी आएगा श्योर के साथ। संक्षेपण और पल्लवन क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है, कई बार आ चुका है, गारंटी के साथ इस बार भी आएगा। जानते हैं इसका उत्तर। संक्षेपण का अर्थ होता है संक्षिप्त या छोटा रूप। संक्षेपण का जो मतलब होता है वो छोटा यानी कि संक्षिप्त, जो बहुत ही कम शब्दों में या फिर कम, बहुत ही कम आ, लाइनों में हो, कम शब्दों में हो, उसको हम ठीक है संक्षेपण कहेंगे। इसमें विस्तृत विषय को संक्षेप में दिया जाता है, यानी कि कोई चीज़ है डिटेल में तो उसको शॉर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। यानी कि एक तरीके से किसी मूवी का ट्रेलर, ठीक है, इस प्रकार का है। और जो पल्लवन होता है, ठीक है, ये होता है भाव पल्लवन का अर्थ होता है विस्तृत या बड़ा, ठीक है। तो जो पल्लवन होता है ये सेम संक्षेपण का अपोजिट होता है, ठीक है, यानी कि किसी भी चीज़ का विस्तृत या बहुत बड़ा रूप, ठीक है। इसमें किसी भी उक्त या विचार सूत्र का विस्तार से विवेचन किया जाता है। तो वही इसमें भी हम वही मूवी का ट्रेलर ले लेते हैं और प्लस एक मूवी ले लेते हैं। कोई मूवी है तो भैया मूवी से पहले क्या आता है, ट्रेलर आता है। तो ट्रेलर में क्या होता है कि ठीक है, तो ट्रेलर में यही होता है कि कोई मूवी होती तो उसका शॉर्ट में बता दिया जाता है कि इसमें ये होने वाला है, ठीक है। तो, तो ये हो गया आपका संक्षेपण। और जो पल्लवन है, ठीक है, ये सेम संक्षेपण का उल्टा हो गया। तो कोई ए, मतलब कि मूवी है, ठीक है, उसको दीर्घ में बताना, मतलब कि विस्तृत में बड़ा रूप, ठीक है, वही होता है आपका आ, पल्लवन। ओके, तो इस प्रकार समझ लीजिए, ठीक, समझ में आ गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला है पल्लवन की परिभाषा व महत्व बताइए। तो पल्लवन की परिभाषा मैंने आपको ऊपर बता ही दी है, ठीक है, और इसके कुछ महत्व है उनके बारे में आपको पढ़ लेना है, ठीक है, पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि टिप्पण और टिप्पणी के बारे में बताइए। टिप्पण और टिप्पणी में अंतर बताइए। क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर हैं, हमेशा आते हैं, इस बार भी आएंगे हंड्रेड परसेंट श्योर के साथ। तो जानते हैं टिप्पण और टिप्पणी के बारे में। तो सामान्यतः टिप्पणी में किसी विषय पर अपने विचारों को संक्षिप्त रूप में व्यक्त किया जाता है। यानी कि कोई भी इंसान होता है, वो कोई टॉपिक, कोई टॉपिक दिया जाता है, कोई सब्जेक्ट दिया जाता है कि भैया इस पे बोलिए, जैसे कि स्वतंत्रता दिवस है, गणतंत्रता दिवस है, ठीक है, तो इसमें बोलता बोला जाता है कि भैया स्वतंत्रता दिवस के बारे में कुछ बताइए, कब से ये मनाया जाता है, इसमें किस लिए मनाया जाता है, ठीक है। तो उस चीज़ के बारे में डिटेल में बताई जाती है, ठीक है। किसी भी व्यक्ति को बोला जाता है कि आप इस चीज़ पे टिप्पणी दीजिए, या फिर मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं कि आप कोई सब्जेक्ट ले लेते हैं कि आपके मान लीजिए कि आपके गांव में या फिर आपके शहर में पानी और लाइट की सुविधा नहीं है, तो उसके बारे में एक टॉपिक दिया जाएगा, हाँ इसके बारे में आपका क्या राय है, आप टिप्पणी दीजिए इस पर, ठीक है, आपका क्या राय है उसके बारे में बताइए, ठीक है। कोई भी टॉपिक दे दिया जाता है तो उसमें उसके बारे में डिटेल में वो इंसान अपने विचारों को संक्षिप्त रूप में व्यक्त करता है या फिर व्यक्त किया जाता है। और ये हो गया टिप्पणी। और टिप्पण जो है ये दोनों अलग-अलग हैं लेकिन सिमिलर हैं, जबकि टिप्पण विशेष रूप से सरकारी कार्यालयों में अधिकारियों कर्मचारियों की आपस में या फिर आपस में अपनी बातों को संप्रेषित करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है और इसे हरे रंग की नोट शीट पर ही लिखा जाता है। तो ध्यान रखेंगे जो टिप्पण है ये जो सरकारी कार्यालय के जो ऑफिस होते हैं उसमें जो अधिकारी होते हैं कर्मचारी होते हैं वो आपस में बातें करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग टिप्पण बोलते हैं। और इसका जो प्रयोग है वो एक नोट शीट पे लिखा जाता है, फिर फॉरवर्ड किया मतलब कि एक दूसरे के पास भेजा जाता है, ठीक है। और इसका जो रंग होता है हरा होता है, ध्यान रखेंगे। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ध्यान रखेंगे दोनों के बारे में, दोनों पक्का आते हैं हमेशा। पावर पॉइंट क्या है, जिसको आप लोग पीपीटी बोलते हैं, ये क्वेश्चन हमेशा आता है, क्वेश्चन पक्का पावर पॉइंट से जुड़ा पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर, तो नोट कर लीजिए। इसका उत्तर लिखना है कि पावर पॉइंट एक ऐसा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो अपने विचारों और प्रस्तुति को दर्शक के साथ संचार करने में सक्षम बनाता है। जब हम मीटिंग करते हैं अपने दर्शक को दृश्य की यानी कि कोई फोटो के माध्यम से, इमेज के माध्यम से प्रस्तुति या दृश्यों में विस्तृत जानकारी देना चाहते हैं तो पावर पॉइंट हमें सक्षम बनाती है। कोई आपको फ्लाइट प्रस्तुत करना है, ठीक है, या फिर कोई आपको शॉर्ट तरीके से मान लीजिए कोई टेस्ट है लिखा है या फिर कोई बात है वो आपको कहनी है तो एक स्लाइड्स के माध्यम से, ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल ग्रुप में आपको बता रहा हूँ। देखिए इस तरह हम इसको स्लाइड कर रहे हैं, ये ऊपर से नीचे जा रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या हो गया, एक स्लाइड हो गया, ठीक है। स्लाइड के माध्यम से किसी चीज़ को प्रस्तुत करना या कोई स्लाइड के जो टाइप्स होते हैं, जो एनिमेशंस होते हैं वो अलग-अलग भी हो सकते हैं। कोई स्लाइड इधर से ओपन होती है, ठीक है, कोई राइट से इधर से ओपन होती है, कुछ आता है, फिर कुछ इस पार से आता है, ठीक है, इधर से आता है, और कुछ स्लाइड इस प्रकार से आती हैं, ठीक है, जैसे कि ये, ये देखो दूसरा ही आ गया, तीसरा आ गया, इसी तरह आते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये सब आपका पीपीटी यानी कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, ठीक है। ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक पार्ट है जिसके माध्यम से हम किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करते हैं एनिमेशन फ्लाइट्स के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ई पाठशाला के बारे में बताइए। तो ई पाठशाला भी आज के समय का बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ध्यान से इसका उत्तर समझेंगे कि राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, जिसको N C E R T बोलते हैं, N C E R T, की किताबें अब ऑनलाइन उपलब्ध हैं। इसके अलावा परिषद की और जो वेबसाइट है जिसका नाम e Pathshala dot nic dot in तैयार हो गई है। इस साइट पर कक्षा एक से बारह तक के सिलेबस से संबंधित सभी किताबें अपलोड की हैं। तो ई पाठशाला एक गवर्नमेंट का एक प्रशिक्षण का एक तरीके से बोल सकते हैं केंद्र है, एक वेबसाइट है जिसके माध्यम से कोई भी स्टूडेंट जो फर्स्ट क्लास का है और फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक का है, यानी कि ग्यारहवीं से लेकर बारहवीं तक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मतलब कि जितने भी आ, मतलब कि एक क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक के जो सिलेबस है, जो किताबें हैं, वो ई पाठशाला जो वेबसाइट है इस पर उपलब्ध मिल जाएंगी। तो यहाँ पर स्टूडेंट अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो एक ऑनलाइन स्टोर है, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा ही ये बनाई गई है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है अभी ये। अधिसूचना क्या है, इसकी उपयोगिता बताइए, ये भी हेल्पफुल क्वेश्चन है। तो सूचना का अर्थ है विशेष सूचना, सरकारी नियम, चेतावनी, आदेश, नियुक्त अवकाश आदि से संबंधित सूचना को संबंधित व्यक्ति एवं आम जनता के लिए राजपत्र में प्रकाशित किया जाता है, इसे अधिसूचना कहते हैं। तो क्वेश्चन कभी कदार आता है, हमेशा तो नहीं आता, लेकिन इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा की संवैधानिक, मतलब कि हिंदी भाषा की संवैधानिक उपयोगिता या फिर हिंदी भाषा में, मतलब कि हिंदी भाषा के संविधान में किस प्रकार रखा गया, किस प्रकार देखा गया, उसके बारे में क्वेश्चन है। तो लिखेंगे भारत के संविधान में कहा गया है कि हिंदी भारत की संघ की राजभाषा होगी। संविधान ने 1950 में इसकी घोषणा की। संविधान के अनुच्छेद 343 ए में यह निर्दिष्ट है कि देवनागरी लिपि में हिंदी भारत संघ की आधिकारिक भाषा होगी। देवनागरी लिपि मतलब कि जब आप कोई टाइपिंग करते हैं तो आपको मालूम होगा। तो इसके माध्यम से होता ये है कि कोई भी अगर आपको कुछ भी टाइप करना है तो वहाँ पर देवनागरी जो लैंग्वेज होती है उसका यूज किया जाता है, और एक देवनागरी जो है एक लिपि है, ठीक है। और हिंदी भारत संघ की ये आधिकारिक भाषा है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, ये कहा गया था अनुच्छेद 343 में 1950 में इसकी घोषणा की गई थी। और इस प्रकार आप छोटा सा परिचय लिखेंगे अगर क्वेश्चन आया तो, ठीक है। हमेशा नहीं आता, कुछ कुछ बार आता है। ये क्वेश्चन हमेशा आने वाला क्वेश्चन है। डेटा प्रोसेसिंग का क्या अर्थ है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट फंसेगा, ध्यान रखेंगे। डेटा प्रोसेसिंग एक प्रक्रिया है, ये मतलब कि प्रोसेस है जिसमें डेटा को इकट्ठा किया जाता है, यानी कि बहुत सारे डेटा जो होते हैं उसको इकट्ठा किया जाता है। तो डेटा मान लीजिए आपका आधार कार्ड हो गया, मार्कशीट हो गया, एग्जाम्पल के रूप में आपका Aadhaar card, marksheet, PAN card, voter card, ठीक है, ग्यारहवीं बारहवीं, इंटरमीडिएट, ठीक है, और प्लस आपके बी ए बी एस सी जो भी आप कर रहे हैं, computer करें, तो उन सभी का जो एक तरीके से बोल सकते हैं कि पूरा कलेक्शन होता है, उन सभी का चीज़ों का इसमें इकट्ठा किया जाता है, ठीक है। अगर आप डेटा की बात करें तो डेटा में बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है और फिर इस डेटा को उपयोगी जानकारी में बदल बदल दिया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो डेटा प्रोसेसिंग कच्चे डेटा को इकट्ठा करने और उसे उपयोग किस, ठीक है, की जा सकने वाली जानकारी में बदलने की एक विधि है, एक मेथड है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, आपको जिस प्रकार भी परिभाषा अच्छी लगे उस प्रकार लिख सकते हैं, ठीक है। और जो डेटा होता है वो कुछ भी हो सकता है, आपका बायोडेटा हो सकता है, ठीक है, और आपका रिज्यूम हो सकता है, आपका पर्सनल कोई डेटा हो सकता है, कोई भी चीज़ होता है, तो उन सभी चीज़ों को इसमें कलेक्ट किया जाता है, ठीक है, इकट्ठा किया जाता है, ठीक है, और फिर उसको एक जिस चीज़ में उपयोग हो सके उसमें बदल दिया जाता है, ठीक है। और इस प्रकार इसकी परिभाषा लिखेंगे। और डाटा प्रोसेसिंग मतलब डाटा प्रोसेसिंग एक प्रक्रिया होती है, ठीक है, जिसमें बहुत सारे डेटा को इकट्ठा किया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ठीक है, शोध से जुड़ा क्वेश्चन, हालांकि ये क्वेश्चन आएगा आ, लेकिन कौन सा आएगा गारंटी नहीं है, लेकिन आपको ध्यान देना है। विद्वान जिनका नाम है सी आर कोठारी, ठीक है, इनके अनुसार शोध के निम्न चरण बताए गए हैं। तो जैसे क्वेश्चन आ जाए कि सी आर कोठारी के, ठीक है, कोठारी के अनुसार शोध के चरण बताइए, तो वहाँ पर आप लिख देंगे, नंबर एक लिखेंगे शोध समस्या के निर्धारण, गहन साहित्य का सच, ठीक है, सर्वेक्षण, उपकल्पना का निर्माण, शोध प्रारूप का निर्माण, निदर्शन प्रारूप निर्धारण, ठीक है, आंकड़ा संकलन। तो ये हो गए आ, जो हमारे कोठारी प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार शोध के चरण ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि संक्षेपण के प्रकार बताइए। तो संक्षेपण दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सामान्य संक्षेपण और दूसरा होता है सूचीकरण संक्षेपण। और जो सामान्य संक्षेपण है इसको विस्तृत रूप से संक्षिप्त करना होता है, मतलब किसी चीज़ को कम शब्द में या फिर कम लाइनों में, जबकि सूचीकरण संक्षेपण में कम संख्या, पत्र संख्या, दिनांक, प्रेषक, प्रेषिती और पत्र के विषय का ध्यान रखा जाता है, ठीक है। तो ये होता है आपका सूचीकरण संक्षेपण में। सूचीकरण से ही नाम आ जाएगा कि सूची से संबंधित, मतलब कि हेडलाइन से संबंधित मतलब है सूचीकरण का, ठीक है। तो इस प्रकार क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। मुझे आशा है कि आपको आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। इस वीडियो का आपने देख लिया तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। साथ साथ में पूरी की पूरी जो पीडीएफ है क्वेश्चन आंसर की, ये मैं आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल दूंगा। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सएप का लिंक भी मिल जाएगा, उससे ज्वाइन हो जाइएगा और आप हमें मैसेज कर दीजिएगा, सर हमें इस सब्जेक्ट का मतलब हिंदी के बी ए 2nd semester का पीडीएफ दे दीजिए, दे दीजिए तो हम आपको सेंड कर देंगे। तो मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, अगर आप पीडीएफ में दिए गए सारे क्वेश्चन आंसर का मतलब कि अच्छे तैयार कर जाते हैं आंसर, तो आपको एग्जाम में परीक्षा में टॉप करने से कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि सारे क्वेश्चन इसी पीडीएफ से आने वाले हैं। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद।